हमारे सास्त्र वर्णन करते हैं कि दर्वाजे पर निब्वू और मिर्चिक क्यों टांगा जाता है दुकान के बाहर घर के बाहर निब्वू मिर्चिक क्यों टांगते हैं क्योंकि लच्छमी और दरिद्रता इन दोनों देवियों को भगवान विश्नु का वर है कि ये प्रती दिन भूम अंडल पर विच्छन करने के लिए जाएंगी प्रती दिन रोज प्रती दिन लच्मी और दरीद्रता दोनों ब्रह्मन के लिए निकलेंगे और जिसके घर में मिश्ठान रखा होगा उसके घर में लच्मी मीठा खाने के लिए अंदर प्रवेश कर जाती है और निब्बू और मिर्ची दरवाजे पर इसे लिए बांते हैं कि दरीद्रता हमारे घर में प्रवेश ना करे वो दरवाजे से खाकर ही चली जाए दरवाजे से एक बात बहुत ध्यांत रखना जिसके घर में फिरीज में डलिया में या रसोई घर में निब्बू और मिर्ची ये दोनों एक ही जगा रखे रहते हैं उसके घर में कभी शान्ती नहीं रहती है सास बहु का ननन भावी का भाई भाई का परिवार में कुछ ना कुछ कलेश जरूर ही होगा चार दिन अगर अच्छे निकल गए तो पांचवे दिन किलेशका जाएगा पांच दिन अच्छे निकल गए छटा दिन किलेशका जाएगा कुछ ना कुछ एक जरासी कटोरी पड़ी है उसके पीछे विवाद चलू हो जाएगा जरण साथ पानी दोल गया, उसके पिछिए बिवाद चलू हो जाएगा तो वो किलेश तो देगा ही पंडितों से पूछोगे, जोती सचारियों से पूछोगे वो कहींगे मोती पिनादो, कोई कहींगा पित्रदोश हो गया कोई काईगा कालसर दोश हो गया कोई काईगा वास्तू दोश हो गया पर आपको ये नहीं बताएंगे कि निपू और मिर्ची एक डलिया में रखा हुआ है ये हमारा बेद, हमारा शास्तर बताएगा कि निपू और मिर्ची ये दरीदर्ता देवी को प्रिय है और जहां निपू और मिर्ची सांत रखा वहां दरीद्रता प्रविश कर जाती है और दरीद्रता गई तो वो किलेश उत्पन करती है जिससे इसके घर में सुख ना रहे सुख नहीं रहेगा तो लच्मी नहीं रहेगा दरी दरता उसके घर में अराम से रह सकती है अब बहुएं कई किसी से पूछ रही है सास किसी से पूछ रही हमारे घर में सांटी नहीं हमारी बहुत अच्छी थी पहले बहुत किलेश करती है हमारी सास बहुत अच्छी थी बहुत किलेश करती है एक डलीया के अंदर निबू और मिर्ची या फिरिज के एक बॉक्स के अंदर निबू और मिर्ची धखा हुआ है उसका क्लेश तुमारे यार रहे ही सदा रहे इसलिए महराद निबू मिर्ची दरवाजे पर ठांगा जाता है बाहँ संगने बाहर जाए एक बात बहुत सुन्दर है जैसे दूद और दही दोनों एक ही जोले में एक ही बेग में एक केड़ी बेग के अंदर दूद और दही अलग-अलग पोलिथिन में बंदे हुए हैं अलग-अलग डोलची में अलग-अलग डब्बे में रखे हुए हैं एक व्यक्ति एक ही बेग के अंदर दूद और दही ये दोनों चीज अगर लेकर घर के अंदर आता है तो उसके घर में संपदा की तो कमी आती है उसके घर में संपदा टिकती ही नहीं है घर में अगर लाक रुपे रखे हैं तो तीन दिन या चार दिन के अंदर वो पईसा वापीस जाना है दही और दूद अगर एकी साथ आया है एकी व्यक्ति एकी जोले में एकी बेग में एकी कईदी बेग में अगर लेकर आया है उसी तरह निपू और मिर्ची का भी क्रम है महाराथ, कई-कई सब्जी वाले उसको एक साथ बांद देते, नहीं नहीं, निपू बले अलग, बेग मिडालों पन्नी में अलग बांद कर जोले में अलग बांद कर मिर्ची रख लो, वो चल जाएगा, पर एक साथ, अलग हुए महाराथ, म बेटी की बिदाई में चार चीजे नहीं दी जाते, बेटी की बिदाई में चार चीजे नहीं देते, पहली जाडू, दूसरी सुई, तीसरी चलनी, और चोथा अचार की बर्नी, ये बेटी के कन्यादान में, बेटी की बिदाई में नहीं देते, बड़ी दे दो, पापर द पर बेटी की बिदाई में बेटी के कन्यादान में ना तो जाड़ो जाएगी ना सुई जाती है ना चलनी जाती है ना अचार की बर्नी जाती है और मेरा निवेदा ने अगर बेटी को तुमारे घर का तुमारे हाथ का अचार कितना भी पसंद हो और बेटी के मम्मी बना के दे रहे नहीं मत देना क्योंकि बेटी तन, मन और धन ये तीन चीजों से दुखी रहेगी अगर माने अचार दे दिया तो बेटी के घर में जा तो तन से दुखी रहेगे या मन से दुखी रहेगे या धन से दुखी रहेगे बेटी को ये तीन दुख तो रहेंगे ही कई-कई लोग तो अपनी बवू से बेटा तु माई के जरी तुरी मम्मी के हाथ का अचार अच्छा लगता है लिया ना बांद के अब उनको कौन समझा तुमने तो कह दिया बांद के लिया ना पर उसको समझो तो सरी क्यों नहीं लाना है महराज दरिदर्ता देवी को क्रोध आगया लच्छमी जी के साथ नारेण जाने लगे तो लच्छमी जी बोली रुको प्रभू मेरी बेहन पीपल के पेड़ के नीचे बेटी है आप करपा करो भगवान विश्णु ने कहा सुनो लच्छमी लच्छमी और नारेण इस पीपल के व्रक्ष के नीचे आकर दरिदर्ता देवी से मिले हैं साथ दिन तक पूरे सत्तहा पीपल के व्रक्ष के नीचे लच्छमी और नारेण का वासा होगा जो पीपल के व्रक्ष के नीचे आकर दीप जलाएगा पूजन करेगा पाइट करेगा उसको संपदा की प्राप्ती होगी इतने में दरिद्रता देवी खड़ी होगी यह दरिद्रता ने का वा नारेन वा क्या बात है आपकी पीपल के व्रच के नीचे तुम मिलने के लिए आए मैं तो पहले से बैठी थी साथ दिन तुमने अपने कर लिए इसमें एक दिन मेरा होगा भगवान ने का कौन सा तब दरिद्रता देवी का ती यह रविवार का दिन पीपल के व्रच के नीचे यह दरिद्रता देवी विराजमान रहेगी अगर रविवार के दिन कोई पीपल के व्रच के नीचे आएगा तो उसके साथ दरिद्रता देवी उसके घर में प्रविश करेगी इसलिए सास्तर रिती में भगवान विश्णु ने उसी समय पलिट बार करते हुए कह दिया सुन पीपल के व्रप्षे के नीचे अगर कोई रविवार को आया और कोई पूजन की समगरी लेकर आया हाथ में कुछ न कुछ उसके हुआ खाली हाथ आया तो तूसके घर में प्रवेश करी और अगर भना हुआ हाथ रहा तो तूसके अप्रवेश नहीं कर सकते भीक है प्रभू बचन दे दिया भगवान नहीं इतने में दरितरता देवी भगवान विश्णु से बोली प्रभू सारे देवताओं के पीछे अधर्म बेठा हुआ है सारे देवताओं के पीछे अधर्म बेठा हुआ है दुख और दरितरता कहां जाकर बेठें आप इस थान बता दीजी आपको अब भी कहा कथा में कि देवताओं के पीछे देवियों के पीछे पीट के भाग में अधर्म का निवास है आगे धर्म का निवास है इसलिए मंदिर में अग्रण्ण प्रणाम करना चाहिए आगे की पीछे नहीं दरीतरता देवी कहती है ये दरीतरता और दुख कहां जाकर वेठेंगे आप बर दीजिए भगवान विश्णु ने कहा ये भी तेरे लिए है तु लच्छमी की बेहन है मांग ले तुझे कहां बेठना है कहां रहना है दरीतरता देवी कहती है जिस घर में इस्त्री दोपहर में सोती होगी उसके घर में दुख और दरीतरता दोनों जाएंगे जिनके घर में काटेदार पेड़े लगे होंगे पोधे लगे होंगे उनके घर में दुख और दरीतरता दोनों जाएंगे जिनके घर में रातरी में बासी बरतन पड़े रहेंगे उनके घर में दुख और दरीतरता दोनों जाएंगे भगवान विश्णु बोले ठीक है इतने में दरीद्रता देवी बोली सारे देवताओं में प्रथम मानने होने वाले श्री गनेश जी महराज के पीट के पीछे कोई नहीं बेठा अधर्म नहीं बेठा आप हमें बर्दो के दरीद्रता और दुख गनेश जी के पीट के पीछ विराजमान होंगे प्रिष्ट भाग में दरिद्रता और दुख दोनों रहेंगे बर्दों आप